आप देख रहे हैं सिटी न्यूज टुडे लाइब सन जोसफ सेनियर सेकेंडरी स्कूल रामद्यालू मुझफरपूर में प्राताकाल के अबधी में योग का आयोजन किया गया जिसमें कच्छा नर्सरी से कच्छा दस्वी तक के सभी बच्चों ने भाग बढ़ चड़ कर लिया जिसमें योग के अभियास के साथ साथ योगा के महत्व को भी बताया गया योग एक कसरत ही नहीं बलकि यह हमारे बच्चों को आगे बढ़ाने में सहायता परदान करता है योग से छातरों को आंतरिक शांती मिलती है और उनका स्वास्त बेहतर होता है उससे वे स्कूल में नियमित रूप से आते हैं, योग से चातरों का ध्यान के अंदरीत करने में मदद मिलती है और उनकी ध्यान अवदी बढ़ती है। इससे उनकी सिम्रती भी बेहतरीन होती है, योग से छात्रों का समग्रह विगास होता है, इससे उनकी हड्यां और मांसपेश्चियां मजबूत होती हैं और उनका लचिलापन बढ़ता है, योग से छात्रों में अनुशासन आता है और आवेक कम होता है, योग से छात्रों को खुद को अभिव्यक्त करने का तरीका मिलता है इससे कक्षा में चुनाती पुर्ण व्यवहार कम होता है योग से छात्रों का संतुलित सवभाव विक्सित होता है इससे वे छोटी छोटी बातों पर जगड़ों से बसते हैं इत्यादी बातों पर ध्यान केंडरी किया जाता है केंडरी किया जाता है केंडरी किया जाता है